नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। प्रदेश में कोरोना की रफ्तार तेज है, मुंबई कुछ ज्यादा ही प्रभावित है, लेकिन बृहन मुंबई महानगर पालिका कमिश्नर इकबाल चहल ने कहा कि अभी लोकल ट्रेनों से यात्रा पर कोई और प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता नहीं है। वहीं मध्य रेलवे की पांचवी और छठी लाइन के लिए ठाणे और कलवा स्टेशनों के बीच अप और डाउन स्लो लाइनों पर 36 घंटे का इंफ्रास्ट्रक्चर ब्लॉक लिया जाएगा। इस कारण रेल परिचालन बाधित रहेगा। तो पुणे में एक नाबालिग नेपाली लड़की से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पुलिस ने ऑटो रिक्शा चालक समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। इसी बीच प्रदेश में 7 से 10 जनवरी के बीच बारिश होने के आसार हैं। विदर्भ में कई जगह पर ओले भी पड़ सकते हैं। उधर अभिनेत्री कंगना रनौत एक वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पर बुरी तरह ट्रोल हो रही है। यूजर्स उनकी जमकर आलोचना कर रहे हैं। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में कोरोना वायरस पूरी रफ्तार से फैल रहा है। राज्य में शुक्रवार को कोविड के 40,925 नए केस दर्ज किए गए। इनमें आधे से ज्यादा मरीज अकेले मुंबई शहर से हैं। मुंबई में बीते 24 घंटों में 20,971 नए मरीज मिले हैं। हालांकि गनीमत ये रही है कि शुक्रवार को कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का कोई भी मरीज नहीं मिला, लेकिन राजनीतिक गलियारों में लगातार उपराजधानी में लॉकडाउन की चर्चा होती रही। हालांकि मुंबई में लॉकडाउन या अतिरिक्त प्रतिबंध लगाने की आशंकाओं को बीएमसी के कमिश्नर ने खारिज किया है। बृहन मुंबई महानगर पालिका कमिश्नर इकबाल चहल ने कहा कि पहली और दूसरी लहर के दौरान लॉकडाउन लगाने का फैसला पॉजिटिविटी रेट के आधार पर लिया गया था, लेकिन 21 दिसंबर 2021 से शुरू हुई तीसरी लहर के लिए ये पैमाना लागू नहीं किया जा सकता। इकबाल चहल ने कहा कि लोकल ट्रेनों से यात्रा पर कोई और प्रतिबंध लगाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि केवल पूरी तरह से टीकाकरण वाले लोगों को ही ट्रेनों में सफर करने की अनुमति दी जा रही है। चहल ने कहा कि पहली और दूसरी लहर में कसौटी संक्रमण दर थी, लेकिन वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट की इस लहर में दो नए मानदंड अस्पताल के बिस्तरों की जरूरत और ऑक्सीजन की आवश्यकता होनी चाहिए। मध्य रेलवे की पांचवी और छठी लाइन के लिए ठाणे और कलवा स्टेशनों के बीच अप और डाउन स्लो लाइनों पर 36 घंटे का इंफ्रास्ट्रक्चर ब्लॉक लिया जाएगा। इस ब्लॉक में ठाणे दीवा के बीच पांचवी और छठवीं लाइनों के लिए नए बिछाए गए ट्रैक और क्रॉसओवर को शुरू करने के लिए कट और कनेक्शन का काम किया जाएगा। ये ब्लॉक अप और डाउन स्लो लाइन पर 8 जनवरी को दोपहर 2 बजे से 10 जनवरी की रात 2 बजे तक ब्लॉक लिया जाएगा। इस ब्लॉक के दौरान ठाणे और विटावा रोड अंडरब्रिज के बीच नए बिछाए गए ट्रैक को काटकर मौजूदा डाउन और अप स्लो लाइन से जोड़ा जाएगा। इसी प्रकार ब्लॉक अवधि के दौरान ठाणे और कलवा में यार्ड रिमॉडलिंग और इंटरलॉकिंग व्यवस्था में परिवर्तन के संबंध में cross over, turn out, derailing switch को शुरू करने के लिए काम होंगे। ब्लॉक के दौरान ठाणे और कलवा सेक्शन पूरी तरह से प्रभावित रहेंगे। इस दौरान लोकल ट्रेनें ठाकुरली, कोपर, मुंब्रा, कलवा, नाहुर, कांजूरमार्ग और विद्या विहार स्टेशनों पर नहीं रुकेगी। ब्लॉक अवधि के दौरान डोंबिवली से शुरू खत्म होने वाली उपनगरीय सेवाएं उपलब्ध नहीं होगी। पुणे में एक नाबालिग नेपाली लड़की से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पुलिस ने कथित दुष्कर्म के आरोप में ऑटो रिक्शा चालक समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। घटना पाँच जनवरी की है। जानकारी के मुताबिक पीड़िता ऑटो रिक्शा में अपने सहेली के साथ यात्रा कर रही थी। किराए के पैसे न होने पर ऑटो रिक्शा चालक ने अपने दो साथियों के साथ मिलकर नाबालिग के साथ दुष्कर्म किया। इस दौरान पीड़िता की सहेली वहां से भागने में सफल रही। दुष्कर्म के बाद पीड़िता ने अपनी सहेली के साथ मिलकर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने तीनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें 11 जनवरी तक के लिए पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। बहरहाल ऐसी घटनाओं से प्रदेश हाल के दिनों में शर्मसार होता रहा है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के हालिया आंकड़े भी इसकी पुष्टि करते हैं। पिछले साल महिलाओं के साथ बलात्कार या सामूहिक बलात्कार के बाद हत्या के सबसे ज्यादा मामले महाराष्ट्र में ही सामने आए हैं। राज्य में साल 2019 में सैंतालीस ऐसी वारदातें हुई है जब अपराधियों ने महिलाओं के साथ रेप के बाद उनकी जान ले ली। उसके बाद के वर्ष 2020 और 2021 में भी हैवानियत का नंगा नाच होता रहा। डोंबिवली हो या सांगली, सामूहिक दुष्कर्म की घटनाओं ने कई अबलाओं की असमत तार-तार की। प्रदेश में 7 से 10 जनवरी के बीच बारिश होने के आसार हैं। इन चार दिनों में उत्तर महाराष्ट्र और मराठवाड़ा में बिजली कड़कने के साथ बारिश हो सकती है। वहीं विदर्भ में कई जगह पर ओले भी पड़ सकते हैं। पुणे मौसम विभाग के अनुसार मराठवाड़ा में 8 जनवरी से बारिश होने की संभावना है। वहीं विदर्भ में 8 से 10 जनवरी के बीच कई इलाकों में बारिश हो सकती है। कई इलाकों में ओले भी पड़ सकते हैं। मौसम विभाग ने बुल्ढाना, अकोला, अमरावती, वर्धा, Nagpur में 8 जनवरी को येलो अलर्ट जारी किया है। फिर 9 जनवरी के लिए भी अमरावती, वाशिम, यवतमाल, वर्धा, Nagpur, चंद्रपुर, भंडारा, गोंदिया, गढ़चिरौली में भी येलो अलर्ट जारी किया गया है। महाराष्ट्र के कई जिलों में बीते कुछ दिनों में अच्छी बारिश हुई है। अहमदनगर जैसे कुछ जिलों में बारिश के साथ ओले भी पड़े थे। इसी वजह से लोगों को ठंडी की मार भी झेलनी पड़ रही है। अब फिर कई जगहों पर भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इससे ठंड और भी ज्यादा बढ़ने की संभावना है। हालांकि इस ठंड और बारिश का फायदा गेहूं, ज्वार और चना जैसी फसलों को मिल सकता है। खेती किसानी से जुड़े जानकारों का मानना है कि फिलहाल उम्मीद ऐसी ही दिख रही है।
बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत अपनी फिल्मों और बयानों के साथ साथ अपनी एक्टिविटीज को लेकर भी खूब सुर्खियों में रहती है। एक्ट्रेस के स्पॉटेड वीडियोस इंटरनेट पर ताबड़तोड़ वायरल होते हैं और यूजर्स इन पर जमकर प्रतिक्रियाएं देते देखे जाते हैं। इस कड़ी में कंगना रनौत का एक वीडियो इंटरनेट पर छाया हुआ है, जिसमें उनकी हरकत देख यूजर्स भड़क गए हैं और कमेंट कर उनकी क्लास लगाते नजर आ रहे हैं। कंगना रनौत के वीडियो को बॉलीवुड के मशहूर सेलिब्रिटी फोटोग्राफर विरल भयानी ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट किया है, जिसमें एक्ट्रेस सज धज कर एक इवेंट का हिस्सा बनती नजर आ रही है। इसी दौरान कंगना कैमरे को देखकर हाथ में पेस्ट्री उठाती है और मुंह के बेहद पास ले जाकर उसे प्लेट में वापस रख देती है। कंगना रनौत की इसी हरकत को देख सोशल मीडिया यूजर्स भड़क उठे हैं और कोरोना टाइम में इसे ओछी हरकत बताते हुए एक्ट्रेस को ट्रोल करते नजर आ रहे हैं। एक यूजर ने लिखा है कि कोरोना समय में आप पेस्ट्री को वापस ट्रे में रख रही है, ये क्या हरकत है। दूसरे ने लिखा है कि पागल हो क्या आप, जो इस समय में ऐसा कर रही हो। वहीं एक अन्य ने तो कंगना को चुड़ैल करार दे दिया है। साथ ही अन्य कंगना पर कोरोना फैलाने का आरोप भी लगा रहे हैं।
उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा होने वाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर प्रदेश में आठ चरणों में मतदान कराए जा सकते हैं। वहीं पंजाब दौरे पर गए पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक के मामले में पंजाब पुलिस ने केस तो दर्ज कर लिया, लेकिन उसने हद कर दी है। तो अति सुरक्षित समझे जाने वाले तिहाड़ जेल परिसर में पहुंचा डाकिया एक कैदी को प्लास्टिक के कई पाउच देने की कोशिश कर रहा था। उसके पास से बरामद हुए छह पाउच में तंबाकू भरे गए थे। उधर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तीन दिवसीय समन्वय बैठक हैदराबाद में संपन्न हुई। प्रतिनिधियों ने भारत केंद्रित शिक्षा, रोजगार सृजन और कुपोषण उन्मूलन समेत अन्य बातों पर चर्चा की। इसी बीच भारतीय मूल के ब्रिटिश विशेषज्ञ ने चेतावनी दी है कि कोविड का अगला वेरिएंट बेहद घातक हो सकता है। ओमिक्रॉन की कम गंभीरता के पीछे वायरस के स्वरूप परिवर्तन में विकासवादी गलती है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में अगले कुछ महीनों के अंदर ही विधानसभा चुनाव होने हैं। इस साल के आखिर में हिमाचल प्रदेश और गुजरात में भी विधानसभा होने हैं। कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते मामलों के बीच चुनाव आयोग ने स्वास्थ्य अधिकारियों संग कई दौर की वार्ताएं की और अब उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनावों की तारीखों की घोषणा कभी भी संभव है। रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर प्रदेश में आठ चरणों में मतदान कराए जा सकते हैं, जबकि पंजाब में तीन चरणों में मतदान कराने का ऐलान संभव है। इसके अलावा मणिपुर में दो चरणों में गोवा और उत्तराखंड में एक एक चरण में मतदान कराने का ऐलान चुनाव आयोग कर सकता है। माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में होने वाला चुनाव सत्ताधारी पार्टी बीजेपी और पंजाब में कांग्रेस के लिए काफ़ी अहम है।
वहीं गोवा का विधानसभा चुनाव मुख्य तौर पर बीजेपी, कांग्रेस और आप टीएमसी के बीच माना जा रहा है। उत्तराखंड में मौजूद बीजेपी सरकार के सामने लगातार दो मुख्यमंत्री बदलने के बाद कई चुनौतियां हैं और वहीं मणिपुर में कांग्रेस बीजेपी से सत्ता लेने की पुरजोर कोशिश में जुटी हुई है। चुनाव आयोग ने सभी चुनावी राज्यों में कोविड 19 की स्थिति का जायजा भी लिया है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि कुछ नए नियमों की भी घोषणा हो सकती है। पंजाब दौरे पर गए प्रधानमंत्री मोदी की सुरक्षा में चूक के मामले में गहरे राज खुलते जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर होने की भनक लगते ही पंजाब पुलिस ने केस तो दर्ज कर लिया, लेकिन उसने हद कर दी है। पंजाब पुलिस ने कुलगढ़ी थाने में जो केस दर्ज किया है, उसमें आईपीसी की धारा दो सौ तिरासी लगाई गई है। इस धारा में सजा दो सौ रुपये जुर्माना है। इसकी जमानत भी पुलिस थाने में ही हो जाती है। आरोपी को कोर्ट तक जाने की जरूरत नहीं है। पंजाब पुलिस ने एफआईआर में किसी का नाम नहीं लिखा है। हैरत की बात तो यह है कि इसमें कहीं भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला रोके जाने का जिक्र नहीं है। वहीं इसमें प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए बने एसपीजी एक्ट को भी नहीं लगाया गया है। इस बीच प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक का मामला बीजेपी आसानी से छोड़ने नहीं वाली है। इस पूरे प्रकरण ने बीजेपी को मौका दिया है कि वह मोदी के नाम पर वोटरों को लुभा सके। खासतौर पर उत्तर प्रदेश जैसे अहम राज्य में प्रधानमंत्री मोदी को चुनाव प्रचार का चेहरा बनाकर बीजेपी को उसी तरह का फायदा पाने की उम्मीद है, जैसा वह बीते समय में कई बार पा चुकी है। बीजेपी नेताओं ने कांग्रेस पर निशाना साधना शुरू कर दिया है। अति सुरक्षित समझे जाने वाले तिहाड़ का एक सच हैरान कर रहा है। मनी ऑर्डर लेकर तिहाड़ जेल परिसर में पहुंचा डाकिया एक कैदी को प्लास्टिक के कई पाउच देने की कोशिश कर रहा था। उसे सुरक्षा कर्मियों ने दबोच लिया। उसके पास से बरामद हुए छह पाउच में तंबाकू भरे हुए थे। दरअसल डाकिए के हावभाव से जेल कर्मियों को कुछ समय पहले संदेह हुआ। इसके बाद उस पर नजर रखी जाने लगी। वह जब भी जेल आता, उस पर तीसरी आग के अलावा ड्योढ़ी पर तैनात जेलकर्मी नजर रखे हुए थे। सूत्रों का कहना है कि वह दो दिन पहले जैसे ही पहुंचा, उस पर नजर रखी गई। जेल कर्मियों ने पाया कि वह एक कैदी को प्लास्टिक के कई पाउच दे रहा है। जेल कर्मियों ने उसे पकड़ लिया। आरोपी कैदी से जब पूछताछ की गई तो उसने बताया कि किसी को संदेह नहीं हो और तलाशी के दौरान पाउच पकड़ में नहीं आए, इसके लिए वह डाकिए द्वारा दिए गए सभी पाउचों को निगल लेता था। जेल के भीतर वह पहुंचने पर ढेर सारा पानी पीता था। काफी पानी पीने के बाद उसे उल्टी आती थी, जिसके साथ पाउच बाहर आ जाता था। फिर उसे वह छिपा कर रख देता था। तिहाड़ के इस सच के बाद जेल प्रशासन सकते में है। अब बाहर से आने जाने वाले पर सख्त निगरानी की जा रही है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तीन दिवसीय समन्वय बैठक हैदराबाद में संपन्न हुई। बैठक में प्रतिनिधियों ने भारत केंद्रित शिक्षा, रोजगार सृजन और कुपोषण उन्मूलन समेत अन्य बातों पर चर्चा की। ये बैठकें हर साल जनवरी और सितंबर में आयोजित की जाती है। आरएसएस महासचिव मनमोहन वैद्य ने कहा कि बैठक में 36 स्वतंत्र संगठनों ने हिस्सा लिया। हालांकि इनमें 24 महिलाओं सहित 200 से अधिक प्रतिनिधियों के आने की उम्मीद थी, जिनमें से इक्यानवे प्रतिशत ने भाग लिया। मनमोहन वैद्य ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर की तैयारी के लिए दस लाख लोगों को प्रशिक्षित किया गया है। उन्होंने कहा कि महामारी की पहली लहर के दौरान संघ शकों को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब उनमें से पचपन हजार सक्रिय है और चल रहे हैं। अक्टूबर 2019 की तुलना में तिरानवे फीसदी जगहों पर आरएसएस का काम फिर से शुरू हो गया है। कई युवा संगठन की वेबसाइट के माध्यम से आरएसएस में शामिल होने की इच्छा व्यक्त कर रहे हैं। 2017 से 2021 के बीच एक लाख से अधिक लोगों ने आरएसएस में शामिल होने की इच्छा जताई। उन्होंने कहा कि आरएसएस की 60 फीसदी शाखाएं छात्रों और युवाओं के लिए है, जबकि बाकी सभी के लिए है। आरएसएस का लक्ष्य भारत को दुनिया का सबसे महान और महान राष्ट्र बनाना है। भारतीय मूल के ब्रिटिश विशेषज्ञ ने चेतावनी दी है कि कोविड का अगला वेरिएंट बेहद घातक हो सकता है। प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता ने कहा कि ओमिक्रॉन की कम गंभीरता अच्छी खबर लग रही है, जबकि असल में यह वायरस के स्वरूप परिवर्तन में विकासवादी गलती है। प्राकृतिक तौर पर जब यह गलती दुरुस्त होगी तो कोविड का नया वेरिएंट खौफनाक हो सकता है। गुप्ता ने ओमिक्रॉन पर अध्ययन के बाद कहा, असल में ओमिक्रॉन जिन कोशिकाओं को संक्रमित कर रहा है वे फेफड़ों में काफ़ी कम पाई जाती है, जिससे यह उतना गंभीर नहीं लग रहा है, जबकि असल में इसका संक्रमण किसी भी लिहाज से हल्का नहीं है। माना जाता है कि वायरस समय के साथ हल्के हो जाते हैं, लेकिन ये दीर्घकालिक विकासवादी नतीजे होते हैं। कोविड के मामले यह दौर नहीं आया है, यह तेजी से फैल रहा है। वायरस जैविक व्यवहार में बदलाव का इरादा नहीं रखता, बस गलती से ऐसा हो गया है कि उसने उन कोशिकाओं पर हमला किया जो फेफड़ों में कम होती है। यह फिलहाल अच्छी खबर लग सकती है, लेकिन नए वेरिएंट खतरनाक हो सकते हैं। कोई एक तो ऐसा होगा जो तेजी से फैलेगा व गंभीर रूप से बीमार बनाएगा। उन्होंने कहा कि टीकाकरण ही कोविड के खिलाफ एकमात्र ठोस उपाय है, जबकि हमारे सामने एक कथित रूप से कम गंभीर बीमारी पैदा करने वाला वेरिएंट है, तो हमें इसका फायदा उठाते हुए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का टीकाकरण करना चाहिए।
उइगर मुस्लिमों पर चीन के जुल्मों की एक और कहानी सामने आई है। चीन के पश्चिमी शिनजियांग क्षेत्र में एक महिला को आधी रात में सिर्फ इसलिए अगवा कर लिया था क्योंकि वो कुछ बच्चों को धार्मिक शिक्षा प्रदान कर रही थी। तो इजरायल के वैज्ञानिकों ने गोल्डफिश नाम की एक मछली को पानी के टैंक के अंदर ही गाड़ी चलाने की ट्रेनिंग दी दी है। वहीं ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज गेंदबाज शेन वॉर्न ने सनसनीखेज दावा किया है कि पाकिस्तान के खिलाफ मैच में खराब प्रदर्शन करने के लिए उन्हें रिश्वत का ऑफर दिया गया था। उधर श्रीलंका के ऊर्जा मंत्री उदयगमन पिला ने कहा कि उनका देश जनवरी के तीसरे सप्ताह में ईंधन संकट का सामना कर सकता है। इसी बीच लंदन के कई अस्पताल में एनएचएस कर्मचारियों की कमी होने की वजह से वहां पर सेना के जवान भेजे गए हैं। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
चीनी अधिकारियों ने कथित तौर पर धार्मिक उग्रवाद और आतंकवादी गतिविधियों को रोकने के लिए शिनजियांग में कई उइगर व्यापारियों, बुद्धिजीवियों और सांस्कृतिक और धार्मिक हस्तियों को निशाना बनाया और गिरफ्तार किया है। ऐसे माना जाता है कि चीन ने लाखों उइगर मुस्लिमों को 2017 से शिनजियांग में बने डिटेंशन कैंप्स में रखा हुआ है।
जिसकी तस्दीक कई बार सैटेलाइट तस्वीरें और खोजी रिपोर्ट कर चुकी है। उइगर मुसलमानों पर चीन के जुल्मों की एक और कहानी सामने आई है। चीन के पश्चिमी शिनजियांग क्षेत्र में एक महिला को आधी रात में अपने घर से अगवा कर लिया गया था। महिला पर आरोप लगाए गए कि वो पड़ोस में कुछ बच्चों को धार्मिक शिक्षा प्रदान करती है और उसने कुरान की कुछ प्रतियां छिपाई हैं। इस उइगर महिला को चार साल जेल की सजा सुनाई गई। हसियत अहमद नामक महिला की उम्र सत्तावन साल है। वह शिनजियांग के मानस काउंटी की निवासी है। मई 2017 में अधिकारियों ने उनका अपहरण कर लिया था, जिसके बाद से उनके बारे में कोई जानकारी सामने नहीं आई थी। जानकारी के मुताबिक पुलिस आधी रात को हसियत के घर में घुसी और उसके चेहरे पर एक काला नकाब पहना दिया। अधिकारियों ने हसियत को न ही बाकी कपड़े पहनने दिए और न ही दवाइयां खाने दी। इजरायल के वैज्ञानिकों ने गोल्ड फिश नाम की एक मछली को पानी के टैंक के अंदर गाड़ी चलाने की ट्रेनिंग दी है। स्पेशल गाड़ी को भी मछली के चलाने लायक डिजाइन किया गया है। इस गाड़ी को फिश ऑपरेटेड व्हीकल का नाम दिया गया है। ये जीव चालक की सीट पर बने पानी के एक छोटे से टैंक में अलग-अलग दिशाओं में तैरकर विशेष रूप से डिजाइन की गई गाड़ी को चलाने में सक्षम है। इस एक्सपेरिमेंट को इजरायल में नेगेव के बेन गुरियन विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने किया है। इस शोध का मुख्य उद्देश्य ये पता लगाना था कि क्या मछली की नेविगेशन क्षमता यूनिवर्सल है या फिर वो सिर्फ अपने परिवेश तक ही सीमित है। मूल रूप से वैज्ञानिक ये जानना चाहते थे कि क्या मछलियों का पानी के भीतर नौवहन कौशल हर जगह काम करता है या नहीं। बायोमेडिकल इंजीनियरों और न्यूरोसाइंटिस्ट की एक टीम को इसे जांचने के लिए एक क्रिएटिव का सहारा लिया। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि मछलियां सिर्फ पानी के भीतर ही सांस ले सकती है। इसके लिए वैज्ञानिकों ने मोटर से चलने वाले पहियों से बने एफओवी का इस्तेमाल किया, जो एक कैमरा, कंप्यूटर और लाइट डिटेक्शन तकनीक की मदद से पानी की टैंक में मछली की गतिविधियों के हिसाब से दिशा बदलने में सक्षम था। ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज गेंदबाज शेन वॉर्न ने एक सनसनीखेज दावा किया है कि पाकिस्तान के खिलाफ मैच के दौरान उन्हें रिश्वत का ऑफर दिया गया था। उनका कहना है कि मैच में खराब प्रदर्शन करने के लिए उन्हें कहा गया था। एक डॉक्यूमेंट्री शेन में उन्होंने इसका खुलासा किया। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ चौरानवे में कराची में पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए टेस्ट मैच के चौथे दिन उन्हें दो लाख छिहत्तर हजार डॉलर की रिश्वत पेश की गई थी और ये ऑफर पाकिस्तानी कप्तान सलीम मलिक ने दिया था। सलीम मलिक ने उनसे कहा था कि मुझसे मिलना है। वो मलिक से मिले भी और दोनों बैठकर मैच को लेकर बातें करने लगे। मैंने कहा कि हाँ, मुझे लगता है कि कल हम जीत जाएंगे। इसके बाद पाकिस्तानी क्रिकेटर ने कहा कि हम नहीं हार सकते, आप नहीं जानते कि अगर हम घर में ही हार गए तो हमारे घर जला दिए जाएंगे। वॉर्न ने कहा कि इसके बाद मलिक ने मुझे और मेरे साथी खिलाड़ी टीम को रिश्वत ऑफर की, साथ ही मुझे वाइड डालने के लिए कहा गया। वॉर्न ने कहा कि मलिक की इस बात को सुनकर वो हैरान रह गए और उन्होंने पाकिस्तानी खिलाड़ी को कहा कि नहीं, हम तुमको हराएंगे। इसकी जानकारी कप्तान Mark Taylor, coach Bob Taylor को दी और मैच रेफरी तक भी ये बात पहुंच गई। साल 2000 में मलिक पर आजीवन प्रतिबंध लगा दिया गया था।
श्रीलंका भारत से 50 करोड़ अमेरिकी डॉलर की ईंधन ऋण सहायता लेने पर विचार कर रहा है। घटनाक्रम से जुड़े लोगों ने कहा कि दोनों देशों के बीच तेल टैंक सौदे पर हस्ताक्षर के बाद ऊर्जा सहयोग बढ़ने के बीच पड़ोसी देश भारत से ऋण सहायता हासिल करने की संभावनाएं तलाश रहा है। पड़ोसी देश ने इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की श्रीलंका शाखा, सिलोन पेट्रोलियम कॉरपोरेशन और दोनों कंपनियों के संयुक्त उद्यम के साथ त्रिंकोमाली में लगभग 75 तेल टैंकों के पुनर्विकास के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। श्रीलंका के ऊर्जा मंत्री उदय गमनपिला ने कहा कि उनका देश जनवरी के तीसरे सप्ताह में ईंधन संकट का सामना कर सकता है। उन्होंने केंद्रीय बैंक से इस मामले में हस्तक्षेप करने की अपील की ताकि आयात के लिए जरूरी विदेशी मुद्रा का इंतजाम किया जा सके। श्रीलंका की हालत इतनी खराब हो चुकी है कि अगर जल्द ही कुछ नहीं किया गया तो ये जल्द दिवालिया हो सकता है। विशेषज्ञों की माने तो श्रीलंका की इस हालत का चीन न सिर्फ फायदा उठाएगा बल्कि उसका इस्तेमाल भारत के खिलाफ भी कर सकता है। ये समझा जा रहा है कि श्रीलंका अपनी आर्थिक हालत को सुधारने में नाकाम रहता है तो चीन को वहां की नीतियों में दखल करने का मौका मिल जाएगा, जिसका सबसे अधिक नुकसान भारत को उठाना पड़ सकता है। कोरोना महामारी एक बार फिर से अपने चरम पर पहुंच सकती है। दुनिया के तमाम देश इससे निपटने की तैयारी कर रहे हैं। इसी बीच खबर आई है कि लंदन के कई अस्पताल में एनएचएस कर्मचारियों की कमी होने की वजह से वहां पर सेना के जवान भेजे गए हैं। एनएचएस कर्मचारियों में से कई संक्रमित हैं, इसीलिए उन्हें घर पर ही रहने की सलाह दी गई है। ऐसे में वार्डों में कर्मचारियों की कमी होने लगी। दर्जनों मेडिक्स को कम से कम एक हफ्ते के लिए ओमिक्रॉन की वजह से अलग थलग कर दिया गया है। ओमिक्रॉन देश भर में फैल गया है। रिकॉर्ड संख्या में लोग संक्रमित हुए हैं। अस्पताल में भर्ती होने के जोखिम को बताने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक ओमिक्रॉन संक्रमित मरीजों की संख्या डेल्टा की तुलना में 50 से 70 प्रतिशत कम है। स्वास्थ्य अधिकारियों ने कहा है कि कोविड बूस्टर वैक्सीन ओमिक्रॉन से बचने में मदद कर रहे हैं। स्वास्थ्य सचिव साजिद जाविद ने अस्पताल में सेना की मौजूदगी की तारीफ की। उन्होंने कहा कि एक बार फिर वे एनएचएस कार्यकर्ताओं की मदद के लिए जवान आगे आए हैं। वे राजधानी में चौबीसों घंटे काम कर रहे हैं। लगभग 2000 सैनिक देश भर में अस्पताल में भेजे गए हैं। इसमें 40 सैन्य मेडिक्स और 160 सामान्य ड्यूटी कर्मी शामिल हैं।
तो इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।